मेरे यूट्यूब फैमिली तो कैसे हो आप लोग? सबको गुड मॉर्निंग। अभी सुबह के बज रहे हैं अभी साढ़े आठ। तो कैसे हो आप लोग? आप लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल यानी हमारे channel Indian vlogger lakhi Jha में। तो आज मैं बात करने वाली हूँ जो सपना जी है उनके बारे में, और अभी जस्ट उनका मैंने वीडियो एक देखी हूँ। वो बता रही ऐसे ऐसे खुलासे की है कि आप सोच नहीं सकते हो, और वो भी खुलासे सबके सामने किया गया है जब अंशु के पापा और मतलब मौसा जी दोनों गए थे वहाँ पे, जो राजवीर जी के मौसा जी है वो और अंशु के पापा दोनों लोग गए थे वहाँ पे। तब ये सारी बातें रिकॉर्डिंग, क्योंकि अंशु ने एक वीडियो डाली थी कि अगर आप लोग को वो सब परेशान कर रहे हैं जो भी, तो आप रिकॉर्डिंग जब सब कुछ का करती हो तो ये क्यों नहीं। तो ये सपना ने रिकॉर्डिंग जो की होगी तो आज डाली है रिकॉर्डिंग, तो उसमें बिल्कुल सपना ने ये बात बताई है कि अंशु को सब कुछ पता है मेरे साथ क्या-क्या हो रहा था वहाँ पे, और अंशु के पापा को भी पता है क्योंकि अंशु के पापा ने मौसा जी को ये बात बताई थी। यहाँ प्रॉपर्टी सब वाली तो बात ही नहीं है कुछ भी, बहुत अलग कहानी भाई अंदर अंदर की। आप आजकल किसी पे विश्वास नहीं कर सकते, दुनिया में किसी पे भी नहीं। क्या सास ससुर बताओ ऐसे ऐसे काम करते हैं। उस उन्होंने बताया है कि मुझे गलत उससे देखते तो थे ही, बात बाकी मुझे छूने की कोशिश करते थे, मेरे से रिश्ता बनाना चाहते थे वो। और ये बात मैंने कितनी बार मना की। कोई रितु दीदी करके है उनके घर में, बोले मैंने ये बात रितु दीदी की बताई, रितु दीदी से भी बताई थी, और अंशु को भी ये बात पता है। जो इंसान मुझे तो जो कर रहा था, अंशु के बारे में भी क्या क्या बोल रहा था, अब ये देखो ये कैसे, मतलब ऐसे शब्द में बता नहीं सकती हूँ जो सपना ने रिकॉर्डिंग कर रखी है। सपना ने बोली है उन लोगों के सामने, अंशु के पापा और मौसा जी के सामने ये बात बोली है। आप समझ लो दो जेंट्स बैठे हैं, उसके सामने अगर सपना बोल रही है ऐसे खुल करके, अंशु के बारे में भी ऐसे बोलते, अंशु के फूफा जी लगेंगे उनके ससुर, और बोल रही इस बात की जब सूरज जी ख़त्म हो गए थे, इस बात की जो है एक बार राजवीर जी ने भी बहुत ये उठाया था इस बात को, और बहुत पापा से बहुत बहस भी हो गई थी, तू तू मैं भी पापा को बहुत खरी खोटी भी सुनाए थी। लेकिन ये अपने जब राजवीर जी ख़त्म हो गए तो इनको बिल्कुल और खुला हुआ हो गया कि मतलब, और उसमें मम्मी को भी ये बात पता है। मैं इसलिए इतने दिन तक चुप थी क्योंकि मैं नहीं चाहती कि घर की बदनामी होगी और लोग ये बोलते बुजुर्ग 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 का ये कारनामा है। मैं ऐसे छोड़ के नहीं आ गई वहाँ से, मेरे अंदर क्या क्या और मैं किसको बोलती, जिन जिन को पता था वो सब सब अपना मुंह बंद करके बैठे थे, कोई कुछ बोल ही नहीं था। अंशु को भी पता था ये बात, रितु दीदी को भी पता था, सबको मैंने बताई थी।
लेकिन किसी ने कुछ नहीं उठाया इस बात पे। और उसने बोली है सपना ने कि मैं बाकायदा मम्मी जो जो, मम्मी जो मुझे गालियाँ देती उसका भी रिकॉर्डिंग है मेरे पास। इतना ही नहीं है, वो उनको सब कुछ पता होने के बाद वो इतनी गंदी गंदी गालियाँ देती मतलब ऐसे बोलती तू वो वाली बन जा, ये बन जा। मतलब जो सोच से परे है, ऐसी ऐसी बातें उसने बोली है वीडियो में। रिकॉर्डिंग उसने डाली है, बाद में उसने आके बताई है कि क्यों भी रिकॉर्डिंग भी इसलिए डाली क्योंकि अंशु ने बोला था कि अगर आपके पास सब कुछ का प्रूफ होता है तो आपने रिकॉर्डिंग तो की ही होगी, अगर नहीं की होगी तो आपकी गलती, अगर की होगी, मेरे पापा और मौसा जी गए थे, जो भी कुछ वहाँ पे उस दिन हुआ तो आपने रिकॉर्डिंग क्यों नहीं डाला? तो ये तो दोनों मौसा जी और जो अंशु के पापा बैठे हुए हैं तो ये बताया कि सपना जी ने कि अंशु के पापा ने मौसा जी को भी बताया था ये बात। तो बोल रहे कि एक बार अंशु अगर मतलब मैं ये नहीं बोल रही अंशु से मेरा क्या रिश्ता था, आज भी सपना ने यही बोला है, सबसे ज़्यादा अगर कोई मुझे दुनिया में जानता है तो वो अंशु जानती है मुझे। लेकिन अंशु जो ऐसे बातें बोल रही है तो मुझे बहुत दुख हुआ इस बात का। और वो भी एक लड़की है, भाभी और ननद का रिश्ता चलो छोड़ो, एक लड़की न होने के नाते कभी मतलब मैंने सोची नहीं थी कि जो ऐसे उसने जैसे मुंह उसका फेस दिख रहा था मुझे वीडियो में और जैसे वो बोल रही थी, मुझे बहुत ही इस चीज़ का बुरा लगा कि अंशु मेरे लिए ऐसे बोल रही है। इसलिए मैं आज रिकॉर्डिंग डाल रही हूँ सब कुछ देखने सुनने के बाद, क्योंकि मुझे ही हर जगह गलत साबित किया जाता है। तो ये मौसा जी और रिकॉर्डिंग उसने इसलिए डाले कि अंशु के पापा को भी ये बात पता था। उसने बोली भी है सपना कि आप अपने अंशु के पास जाइए और अंशु को बोलिए कि मेरी सर की कसम खा के बोल कि वो तुझे क्या बोलते थे और सपना के साथ क्या क्या हुआ था और तेरे बारे में उनका कैसा निगाह था और क्या बोलते थे। बताओ ये सब कलंक नहीं है? तुम्हारा दो जवान बेटा मर गया, शर्म से तुम मर जाते, तुम तो बिस्तर से ना उठते नहीं, इतनी बेशर्मी की हद पार कर चुके हो। क्या ससुर और बाप में अंतर यही होता है अंतर, बोलो अंतर क्या है दोनों में, बोलो। बोलते हैं ना माँ में और सास में अंतर क्या है, ससुर में और बाप में अंतर क्या है, ये अंतर है। बाप कभी ऐसे जिंदगी में ऐसे नहीं कर सकते हैं। और तुम ससुर हो जिसका दो जवान बेटा मर गया, दो पोती है, तुम ऐसे नजर रखते हो अपनी बहू पे, शर्म नहीं आती है? तुम तो बिस्तर से उठते नहीं है, उठते नहीं कि लोग बोलते कि देखो दो जवान बेटा इसका मर गया, तो ऐसे तुम भी इसी के लिए तुम्हें तो कोई दुख ही नहीं इसका मतलब। और जब देखो यहाँ पे ये बात देखो, जब बार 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 सपना ने इनकार किया है कि मुझे तुम्हारे साथ रिश्ता नहीं बनाना है, मुझे रिलेशनशिप में नहीं रहना है, तब जाके इन्होंने लड़ाई झगड़ा करके बोल दिया कि हम, ये देख लो आप कितनी नीचे गिरने वाली बात है। जब सपना ने बोल दिया है कि मैं तुमसे रिश्ता नहीं बनाऊंगी, तुम्हारे साथ मैं नहीं रह सकती हूँ ऐसे, तब उन्होंने लड़ाई झगड़ा करके घर से निकाल दिया है। इतना परेशान कर दिया इसको, इतना परेशान कर दिया। कोई भी बात है भाई, <clears throat> देखो आपके घर में अगर मैं रहूँगी, उसका खुद का तो घर था नहीं, सास ससुराल वाले, और वो बोलते सबको, रिकॉर्डिंग भी पहले सपना ने डाली है बहुत सारी कि तुम मथुरा वाले घर ले लो, इसका पैसा मैं दे दूंगा। बताओ इस बुढ़े को कौन सी आग लगी है घर की और पैसे की? तेरी बहू और बच्चे भटक रहे किराया पे, शर्म तो आती नहीं, बेशर्म की हद पार कर रखे हो। जब इसने मना कर दिया, इनकार कर दिया इन चीज़ों से, तो सपना ये अंशु फिर कैसे रहेगी अकेले? जब सपना, इसीलिए देखो सपना कितना दिमाग वाला काम की है। पहले सपना ने अंशु को यहाँ से हटाया है। अंशु उसको पता था कि अंशु के लिए भी इसका नज़र कैसा है। और आपको पता है घर में बहू या बेटी के साथ कुछ ऐसा हो रहा है और कोई विधवा है, कोई विधवा है तो उसके ऊपर ही इल्ज़ाम लगाएँगे। इसका पति नहीं था ना तो इसको हवस थी। वो बुढ़े ससुर को कोई भी नहीं बोलेगा ये बात कि ये गंदा था और ये इसकी निगाहें थी, उसको तो बोलेगा वो बुजुर्ग था, यही जाती थी। इसीलिए बहुत दिमाग से काम किया सपना ने। सबसे पहले अंशु को हटाया, उसके बाद खुद निकली उस घर से। बताओ, और तब जाके तुम बमंडर मतलब ये सब वहाँ जाके भी बोल रहे हो कि प्रॉपर्टी पे साइन कर दो, हमें बेचना है। क्यों बेचना है भाई तुम्हें? उसकी दो बेटी नहीं है? अगर केस हो कोर्ट में तो किसका हक बनता है? उसके दोनों बेटी का हक बनेगा। तुम चलो सपना का नहीं दोगी, और सपना का क्यों नहीं दोगे? सपना का भी आधा बनता है। अगर मान लो आधा तुम्हारा बेटा का था तो सपना का भी तो आधा बनता है ना। तुम्हारे घर में शादी करके आई थी, भाग के थोड़ी ना आई थी। बेशर्म इंसान भी ऐसे होते, बताओ। मैं तो सुन के ना हैरान हो गई कि दो बेटा जिसका जवान इस दुनिया से चला गया है, उसका बाप इस ये काम के लिए अभी भी इसको कौन सी आग लगी पड़ी है। सपना बोली कि मैं नहीं बोलती थी, नहीं बोलती, मेरे ऊपर सारे गलत इल्ज़ाम आ जाएँगे, लोग मुझे ही गलत बना देंगे, लोग उनको कोई नहीं बोले, बुजुर्ग है बुजुर्ग है बुजुर्ग करके संपत्ति जो सिंपत्ति ले रहे हैं ना चारों तरफ से, और मैं एक विधवा हूँ। तब अंशु के पापा बोल रहे मुझे, उसके मौसा जी बोल रहे मुझे, मैं मतलब अंशु के पापा वहाँ पे बोल रहे हैं मैंने इनके पास जब मुझे पता चला तो मैंने इनसे बात की। भाई जब तुम्हें पता चला तुमने कदम क्यों नहीं उठाया? और अभी भी पता है ये सब आए थे कुछ, मतलब एक होता है ना सेटल कर लो आप, कोई बेचना है प्रॉपर्टी, इसलिए आए थे ये सब, अंशु के पापा और इनके मौसा जी। लेकिन यहाँ पे जब सपना ने सारी बात रख दी और सारी बात के साथ सपना ने बहुत दिमाग का काम किया, रिकॉर्डिंग रखी, जो भी बोली, बोली कि मैं कभी किसी के पास नहीं बोली थी ये चीज़, मम्मी को पता था, रितु दीदी को पता था, अंशु को भी पता था, लेकिन मैं आज इसलिए बोल रही हूँ कि आप लोगों के सामने बोल रही हूँ कि आप लोग समझो सच्चाई क्या है, वो क्या इंसान है। आप लोग बताओ कि मैं उनके साथ रिश्ता बनाती और मैं चुप होके घर में रह लेती? मुझे ऐसे संपत्ति नहीं चाहिए, मुझे ऐसे धन दौलत नहीं चाहिए, ना मेरे बेटियों को चाहिए ऐसे धन दौलत। वो बार बार बोल रही थी आप अपने धन दौलत रखो। एक इंसान को किसी से ना बहुत ज़्यादा गिरना, मतलब ईर्ष्या तब हो जाती है जब उस लेवल पे आप गिर जाते हो। तो जो गिरता है वो तो दिखता नहीं है, और जो बोलता है वो दिखता है, वही बोलता है ना।
तो मुझे तो सच में सुबह सुबह मैं अभी जस्ट मोबाइल हाथ में ली थी, मैंने देखी क्या ये कर रखे सच्ची में। मतलब ये ना कलंक है ऐसे माँ बाप, ऐसे माँ बाप कलंक है सच्ची में। इनकी बेटी हो तो अंशु, चार साल के अंशु को लेके आए तो उसके ऊपर भी गलत नज़र है इनकी। शर्म आना चाहिए इनको। चलो मैं नेक्स्ट वीडियो मिलती हूँ आप लोगों से। I hope आप लोगों को वीडियो मेरी पसंद आई। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। हो मेरे चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लेना। और अगर हो तो शेयर करना। इनकी काली करतूत लोगों तक पहुँचे और ये सपना को जो इतने बदनाम करने पे लगे थे और अंशु की इसमें बहुत बड़ी गलती है। जब तुम अंशु यहाँ पे, अंशु सोच रही हो मैं क्या करूँगी? बता भी नहीं सकती किसी को और बेचारी करेगी, वो खुद परेशान हो रखी है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।